बॉलिवुट के डिस्कोर डांसर मिथुन चक्रवर्थी की शूशल मीडिया पर एक तस्वीर वाइरल हो रही है तस्वीर में मिथुन्दा अस्पताल की बेट पर लेटे हुए हैं जुसे देखने के बाद उनकी हbelt को लेकर तरह तरह की बाते होनी शुरू हो गई है वहीं मिथुन्दा की हल्थ को लेकर चिंता सता रही है लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है हम आपको एक्टर की वाइरल फोटो का सच बता रही है दरअसल मितुन के बेटे मिमौ चकरवर्थी ने अब एक्टर की हैल्थ के वारे में जौनकारी दी है उन्होंने बताया मितुन चकरवर्थी को किडिनी के स्टोन की समस्या के बाद अस्पताल में भरती कराई गया था वारल तस्वीर हॉस्पिटल की ही है जिसमें वो बेहोशी की हालत में बेट पर लेटे हुए दिखाई दे रही है लेकिन अब एक्टर की सेहत बिलकुल ठीक है और उन्हें बैंगलूरू के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी कर दिया गया है वो बिलकुल फिट और फाइन है और घर पर अराम कर रही है मिथुन चक्रवर्ती का हेल्थ अपडेट सामने आने के बाद अब उनके लाखो फ्रांस ने राहत की सांस ली है वहें बिजेपी के पूर्वसांसत डॉक्टर अनुपम हाज्रा ने मिथुन चक्रवर्ती की हॉस्पिटल बैड में लेटे हुए एक फोटो ट्वेट की थी उन्होंने लिखा था कि गेट वैल सून मिथुन दा मिथुन चक्रवर्ती को हाली में कलर्ज के शो हुनरबाज में देखा गया था मिथुन चक्रवर्ती इस शो के जज्ज थे और पूरी ज़र्णी के दौरान उन्होंने अपने खास अंदास से दर्शकों को खूब एंटर्टेन किया फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दमाम कबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया फिल्दी के साथ